Math 1 O level यह start करेंगे इसका unit number 13 है multiplication and division exercise है 13.1 तो question number 1 इसका आ रहा है multiply the following pairs आप लोग ने यह simple multiplication इसमें तो first part है इसका 3 multiply 7 देखो 3 multiply 7 वो हमारे पस 3 7s और क्या होता है 21 second part है 4 multiply 3 तो 4 3s are 12 third part है हमारे पस 1 multiply 10 10 को 1 से multiply कर दो 10 1s are 10 आजएगा इसका 4 part है हमारे पस 9 multiply 9 9 को 9 से multiply करो तो 9 9 0 81 आजएगा next 5 part है हमारे पस 20 multiply 5 आप लोग ने 20 को 5 से multiply करना है 5 को 0 से multiply करेंगे तो 0 आजएगा 5 को 2 से multiply करो 5 2 0 10 तो इसने 20 multiply 5 हो के आजएगा 100 आजएगा इसका 6 part है हमारे पस 0.3 multiply 2 अब 2 को 3 से multiply करें 2, 3, 0 होता है 6 चुकि हमारे पस यहाँ पर question में एक number की बाद point आ रहा है तो आप लोगों ने भी 6 की बाद point लगाने है तो इस तरह यह answer आ जाएगा 0.6 0.3 multiply 0.2 को जब multiply करेंगे तो 0.6 आ जाएगा question number 2 में है divide the following pair अब यह question हम लोग ने क्या करने है इनको divide करने है तो first part इसका 16 divided by 4 16 divided by 4 को हम लोग 16 by 4 भी लिख सकते हैं अब यह 16 को 4 पर divide करो 16 को 4 पर divide करेंगे तो यह 4, 4, 16 answer हमारा क्या आजेगा 4 second part इसका 20 divided by 10 20 divided by 10 को आप लोग 20 by 10 यह भी लिख सकते हो जैसे 20 को आप लोग 10 पर divide करेंगे गो तो हमारे पस answer क्या आजेगा 2 क्योंकि 10, 2 जर क्या होता है 20 third part है हमारे पसका 25 divided by 5 25 by 5 अब यह 25 को 5 पर divide करो 5, 5, 25 होता है तो answer हमारा क्या आजेगा 5 next part है 4 इसका 30 divided by 3 30 को आप लोग ने क्या करने है 3 पर divide करने 30 को 3 पर divide करेंगे 3, 10 जर क्या होता है हमारे पस 30 तो यह हमारे पस cancer आजेगा यह exercise आजेगा आजेगा आप लोग ने करने हैं